Good morning everybody, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल प्राइम टीम्स में एक बार फिर। तो भाई एक और नया फॉर्मेट क्रिकेट का, जैसे जैसे क्रिकेट बढ़ते जा रहा है वैसे वैसे कुछ अलग अलग फॉर्मेट आते जा रहे हैं। तो सिक्सटी जो क्रिकेट का फॉर्मेट है, मतलब टूर्नामेंट का नाम बोलूँ सिक्सटी वही है और फॉर्मेट भी वही है सिक्सटी, जैसे जैसे द हंड्रेड की लीग थी उसमें हंड्रेड बॉल्स का है, वैसे सिक्सटी क्रिकेट में सिक्सटी बॉल्स का है। भाई ये सिक्सटी नाम मुझे समझ में नहीं आया क्योंकि टी टेन भी तो सिक्सटी होता है, ठीक है। अच्छा अब कुछ चेंजेस हैं कि सिक्सटी नाम रखा है तो भाई कुछ सोच के रखा होगा, ऐसा तो नहीं है फिर तो टी टेन रख देते। तो देखो ओवर्स तो सिक्सटी हैं लेकिन कुछ रूल्स हैं। अब वो रूल्स वाला जो वीडियो है वो मैंने अलग से बनाया हुआ है चैनल पे, जिसने नहीं देखा जाके देख सकता है ना। उसमें रूल्स मैंने आपको डिटेल में समझा दिया, अलग अलग बहुत सारे अलग रूल है तो वो जाके ज़रूर देखना। उसके बाद ही अपना पैसा आप डिसाइड करना आपको इन्वेस्ट करना है या नहीं। बहुत फास्ट फॉर्मेट ये गेम चलेगा, ठीक है। या तो चुटकियों में देखो एक दिन में तीन मैच है, दो दो घंटे में, हर दो दो घंटे में नया मैच स्टार्ट होगा, जैसे टी टेन में होता है ना, फर्जी वाला, ये थोड़ा अच्छा है, ठीक है। तो हर दो घंटे में एक मैच स्टार्ट होगा और बहुत फास्ट ये गेम चलेगा, ठीक है। और इसमें होगा क्या, या तो आपकी चड्डी हाथ में आ जाएगी या तो आप सूट बूट पहन के अपनी गर्लफ्रेंड के घर पहुंच जाओगे शादी करने, मतलब इस टूर्नामेंट के दौरान। चौबीस से अट्ठाईस अगस्त तक के मैचेस चलेंगे, बीस के आसपास मैचेस हैं, है ना, लीग मैचेस। उसके बाद है सेमीफाइनल फाइनल। तो जो पहला मैच है उसकी बात अपन करेंगे सिक्सटी वुमेन्स कॉम्पिटिशन 2022 का, Trinbago Knight Rider women's versus Barbados Royals women's, ठीक है। चौबीस अगस्त शाम को साढ़े सात बजे द हंड्रेड वुमेन्स के साथ ये मैच स्टार्ट होगा। Warner Park, Basseterre, Saint Kitts, Basseterre में सारे मैचेस खेले जाएंगे। बसेत्रे के वेदर की बात करूँ तो thirty two degree Celsius clear weather है। इधर वुमेन्स टी ट्वेंटी के स्टैट्स की अगर मैं बात करूँ, सोलह मैचेस हुए हैं वुमेन्स के यहाँ पे। बैटिंग फर्स्ट करते टाइम नौ टीम जीती है, चेस करते टाइम सात बार टीमें जीती हैं, ठीक है। एवरेज जो फर्स्ट स्कोर, फर्स्ट बैटिंग करते स्कोर रहा है वो एक सौ चौबीस के आसपास का रहा है। अच्छा ये टी ट्वेंटी का है, ठीक है। अगर आप टी टेन के हिसाब से देख रहे हो वुमेंस में, तो वुमेंस टी टेन यार शायद मैंने आज तक नहीं देखा कि वुमेंस टी टेन कहीं हुआ हो, है ना। टी टेन बहुत रेयर है कि वुमेंस में टी टेन हो, क्योंकि वो उतनी पावर हिटिंग नहीं कर पाते। लेकिन भाई वेस्ट इंडीज़ की वुमेंस की बात अलग है, उनको सिर्फ पावर हिटिंग ही आती है। तो आप on an average T ten में यहाँ पे सत्तर से अस्सी रन देख सकते हो फर्स्ट बैटिंग करते हुए, ठीक है। हाईएस्ट स्कोर जो इस वेन्यू पे बनाया था वो वेस्ट इंडीज़ ने बनाया था एक सौ पचहत्तर। स्कोरिंग पैटर्न जो रहता है इस वेन्यू पे डेढ़ सौ के नीचे तेरह, मतलब ज़्यादातर मैचेस डेढ़ सौ के नीचे जाते हैं, मतलब विकेट्स जो है बैटिंग फ्रेंडली नहीं है, ठीक है। स्पेशली वुमेंस में उतनी पावर है नहीं कि इजीली रोप्स क्लियर कर जाएं, ऊपर से विकेट्स भी अगर डिफिकल्ट होंगे तो वही है कि सत्तर अस्सी के आसपास या फिर साठ सत्तर अस्सी के आसपास का आप फर्स्ट इनिंग में बैटिंग का स्कोर देखो, ठीक है। इधर जो रिसेंट मैचेस हुए उसमें देखो वेस्ट इंडीज़ इंडिया दो हज़ार बारह में, मतलब बहुत ही पुराने मैचेस हैं, लेकिन एक चीज़ इन मैचेस में भी कॉमन है कि रन्स उतने बन नहीं रहे और विकेट्स ज़्यादा गिर रहे हैं। ऑन एन एवरेज एक मैच में चौदह से पंद्रह विकेट गिर रहे हैं, ठीक है। लेकिन दिक्कत क्या है कि अगर सिक्सटी में बारह विकेट गिर जाएंगे तो दोनों टीमें ऑल आउट, ठीक है। अगर रूल्स देख लिया होगा तो ये बात समझ आ गई होगी। स्क्वाड की तरफ आते हैं, ट्रिनबैगो नाइट राइडर से स्टार्ट करते हैं। किशोना नाइट, इनके पास एक लौती प्रॉपर बैटर है। बाकी ऑलराउंडर में देखो आप डिएंड्रा डॉटन है, शनिता गेमोंड ये राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म ऑफ स्पिन डाल देती हैं, ठीक है। फिर हेले जेनिसन जो न्यूजीलैंड से इन्होंने बोला है, राइट हैंडेड ये बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम में डालती है। फिर सुने लूस है, right handed batsman leg spinner, ठीक है। दो ओवरसीज हो गए इनके।
ऑलराउंडर्स चार इनके पास है। विकेट कीपर्स की बात करूँ तो नताशा मकलीन और कीशिया नाइट है, दोनों राइट हैंडेड ये बैट्समैन है। फिर बॉलर्स की अगर बात करूँ तो भाई बॉलर्स इनके पास छः से सात बॉलर्स है, ठीक है। सबसे पहले इनके पास जनीला ग्लासगो, देखा होगा आपने वेस्ट इंडीज़ के लिए खेलती हैं, लेफ्ट आर्म मीडियम बॉल डालती है। शोनिशा हेक्टर, ये आपको राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉल डालती है। Canisha Isaac right arm medium ये भी है। ली एन कर्बी, ये बैटिंग भी कर लेती हैं थोड़ी बहुत, राइट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम बॉल डालती है। फिर गीतिका कोडाली को यूएस से मंगाई, इनकी तीसरी फॉरेन प्लेयर्स हैं, right handed batsman, right arm medium pacer ये है। फिर आती है अनीसा मोहम्मद, इनकी वेटरन स्पिनर, ठीक है, राइट आर्म ऑफ स्पिन ये डालती है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, आपने देखा होगा वेस्ट इंडीज़ की वाइस कैप्टन भी हैं। स्टेफी सुग्रिम, ये अंडर नाइनटीन की प्लेयर है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन और स्लो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आपको बॉल डालते हुए दिख जाती है। तो ये था स्क्वाड का ब्यौरा जो ट्रिनबैगो ने चूज़ किया है वुमेन सी पी एल सिक्सटी के लिए। अब इनकी जो प्लेइंग लाइन हो सकती है उसमें आप देखो कीसिया नाइट और डिएंड्रा डॉटिन आपको ओपन करते हुए दिख सकती हैं। कीसिया रिसेंटली डोमेस्टिक इनका एक टूर्नामेंट हो रहा था, वहाँ पे खेल के आ रही हैं, ठीक है। तीन नौ बासठ साठ बत्तीस ये इनके रीसेंट स्कोर्स हैं। फिर आप डिएंड्रा डॉटिन की बात करोगे तो ये हंड्रेड खेल के आ रही हैं, अभी रिसेंटली एक इनिंग खेली थी अड़सठ की, फिर बारह रन जीरो विकेट, सड़सठ रन दो विकेट, दो विकेट। तो डिएंड्रा डॉटिन भी अच्छे फॉर्म में और कीसिया के भी आप रिसेंट स्कोर देख रहे हो तो पता चल रहा है कि ठीक ठाक फॉर्म में कीसिया भी हैं। फिर है सुने लूस, अभी इन्होंने आखिरी टाइम बर्मिंघम गेम्स खेले, बर्मिंघम में जो हो रहे थे कॉमनवेल्थ गेम्स वहाँ खेला था, नौ बत्तीस शून्य एक के इनके रिसेंट स्कोर्स थे। फिर आओगे आप किशोना नाइट पे। अच्छा सुने लूस की एक बात ध्यान देना कि बॉलिंग अभी करवा नहीं रही है, ठीक है। फिर किशोना नाइट पे आओगे जो दूसरी आ, मतलब वेस्ट इंडीज़ के लिए रेगुलर खेलने वाली प्लेयर, सोलह पाँच नौ उनचास और चौदह रन की इनके रिसेंट स्कोर्स हैं। फिर आती है ली एंड कर्बी, बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकती हैं, चार एक एक सत्ताईस रन एक विकेट ये इनके रिसेंट स्कोर्स हैं। फिर आती है नताशा मैकलीन, ये डोमेस्टिक में ओपन भी करती हैं, यहाँ पे ओपनिंग का स्लॉट खाली है नहीं तो हो सकता है कि नीचे खेलना पड़े। नौ उन्नीस नौ आठ और तिरासी के इनके रिसेंट स्कोर्स हैं। फिर स्टेफनी सुग्रिम अंडर नाइनटीन खेला था इन्होंने, अंडर नाइनटीन वुमेंस, तो जीरो जीरो दो इनके रिसेंट विकेट्स हैं। फिर शनिता ग्रेमोंड एक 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 ऑफ स्पिन ये डाल दिए हैं, ठीक है। फिर अनीसा मोहम्मद दूसरी ऑफ स्पिनर एक तीन दो इनके रिसेंट विकेट्स हैं। हेली जेनेसन अभी अच्छा करके आ रही थी। उसके बाद गीतिका कोडाली की बात करोगे तो एक दो एक, ये भी अंडर नाइनटीन के प्लेयर हैं, ठीक है। अब जो हाई परसेंटेज बॉलिंग के चांसेस हैं, ठीक है, जिसको प्रॉपर दो ओवर मिल सकते हैं उनकी हम बात करते हैं। जो पूरे दो ओवर्स डालने के आ, मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस इसके, उसमें डिएंड्रा डॉटिन है, कितने ओवर लगा है आपके दो, ठीक है। दो के बाद आप नीचे चलोगे तो अनीसा दो डालेंगे, कितने हो गए चार, हेले जेनेसन दो डालेगी छः, छः ओवर्स इनके कंफर्म हैं। इसके बाद आप मान के चलो एक डालेगी लियन कर्बी, कितने हो गए सात, एक डालेगी शनिता ग्रेमोंड, कितने हो गए आठ, एक डालेगी गीतिका कोडाली नौ और एक डालेगी स्टेफी सुग्रीम दस, ठीक है। एकदम यही हो सकता है। जिनके छः ओवर कंफर्म है अनीसा, हेले जेनेसन और डिएंड्रा डॉटिन। शनिता ग्रेमोंड, स्टेफी ग्रोमिन, लियन कर्बी और गीतिका कोडाली एक एक ओवर आपको डालते हुए दिख जाएगी। बैटिंग ऑर्डर भी ऑलमोस्ट जो टॉप सिक्स बैटिंग कर सकते हैं ठीक है, छः लोग ही बैटिंग कर सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। मेरे हिसाब से आ, ये नहीं ये नहीं ये नहीं ये नहीं, नहीं, स्टेफी सुग्रीम नहीं, स्टेफी सुग्रीम की जगह आएँगी आपकी हेले जेनिसन, ठीक है, यहाँ से ये चीज़। तो यहाँ आपको दिख जाएंगी नताशा मैकलीन के बाद हेले जेनिसन, और ये टॉप सिक्स ही आपको बैटिंग करते दिखेंगे। इनके अलावा मुझे लगता नहीं कि दूसरों को बैटिंग दी, दी जाएगी, क्योंकि छः ही विकेट इनके पास मिलेंगे इनको, ठीक है। बात करते हैं बारबाडोस रॉयल्स के स्क्वाड की। अच्छा, उससे पहले इधर से इंपॉर्टेंट प्लेयर्स मैं आपको बता दूँ तो यार देखो क्लियर ही है। आ, आप डिएंड्रा डॉटन की तरफ चले जाओ, आप सुने लूज की तरफ चले जाओ दो, ठीक। उसके बाद आप बॉलिंग से हेले जेनिसन लोगे तीन, अनीसा लोगे चार, आ, और मेरे हिसाब से एक बॉलर मत लो, क्योंकि इनके अलावा कोई ऐसा बॉलर नहीं है कि जो दो ओवर्स डाले हैं ना। उनकी जगह अगर आप कीसे नाइट की तरफ जाओगे जो ओपन करेंगे तो शायद आपको ज़्यादा पॉइंट्स दे सकती हैं। तो ये चार से पाँच प्लेयर्स हैं जो आपको ट्रिनबैगो की तरफ से अच्छा करके दे सकते हैं। बारबाडोस की तरफ से बात करूँ तो इनके कैप्टन है भाई हेले मैथ्यूज़। अब मैथ्यूज़ के बारे में ना मतलब मिक्स्ड मुझे न्यूज़ मिल रही है। Mixed news in the sense क्या है कि हेले मैथ्यूज़ हंड्रेड से आई हैं नहीं आई हैं, वेल्श फायर ने कोई पेज पे ऐसी अपडेट नहीं है नहीं दी। जब मैं लाइव मैच देख रहा था तब ऐसी कोई अपडेट नहीं थी। जैसे मैं मैनचेस्टर का लाइव मैच देख रहा था तो वहाँ पे कमेंटेटर्स बता रहे थे कि ये डिएंड्रा डॉटिन का आखिरी मैच है, वो फ्लाई कर जाएगी और डिएंड्रा आ चुकी है। लेकिन ना मुझे अभी तक कोई फोटोज़ दिखे हैं हेली मैथ्यूज़ के आए हुए, ठीक है, ना मुझे वेल्श फायर के पेज पे ऐसा कुछ दिखा है कि हाँ अब हेली मैथ्यूज़ हमें छोड़ के जा रही है, ना हेले मैथ्यूज़ के खुद के पेजेस पे, मतलब खुद के जो उनके ऑफिशियल अकाउंट है वहाँ पे भी ऐसे कोई पोस्ट नहीं डली है कि हाँ भाई मैं आ गई हूँ यहाँ वहाँ खेल रही हूँ, ठीक है। तो हेले मैथ्यूज़ सर्टेनली थोड़ा सा डाउट है, लेकिन क्योंकि वेस्ट इंडीज़ ने इनको रिसेंटली कैप्टन बनाया है, अब आप खुद का डोमेस्टिक टूर्नामेंट प्रमोट नहीं करोगे तो आप क्या करोगे। तो मुझे मेरे हिसाब से हेले मैथ्यूज़ खेलनी चाहिए, ठीक है। तो हेले मैथ्यूज़ इनकी कैप्टन है। बैटर्स में इनके पास एक ब्रिटनी कूपर है, राइट हैंडेड बैट्समैन है, ठीक है। फिर एफी फ्लेचर है इनके पास, राइट आर्म लेग ब्रेक ये बॉल डालती है। आ, उसके बाद चिनेले हेनरी है, right handed batsman, right arm medium ball डालती है, बहुत अच्छा बॉल डाली है। अभी जफीना जोसेफ है, राइट हैंडेड बैट्समैन है। Mandy Mangru right handed batsman, right arm off spin डाल देती हैं। आ, फिर है इनके पास स्निग्धा पॉल, यूएस से इनकी जो ओवरसीज प्लेयर है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, राइट आर्म मीडियम पेस डालती हैं। फिर आती हैं क्लोए ट्रायन, साउथ अफ्रीका की इनकी foreign player, left handed batsman, left arm spin डालती है, ओवरसीज प्लेयर। विकेट कीपर में इनके पास रेनिसे बॉयस है जो ओपन कर सकती हैं, डोमेस्टिक क्रिकेट में ओपन करती हैं। फिर बॉलर्स भी अगर आऊँ तो अलियाना एलेना है इनके पास जो वेस्ट इंडीज़ के रेगुलर खेल रही है, right arm medium. Shanika Bruce जिन्होंने रिसेंटली कॉमनवेल्थ गेम्स खेला था, स्मृति मंधाना का विकेट लिया था, राइट आर्म मीडियम अच्छा बॉल डालती है। कियाना जोसेफ है इनके पास, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम, बहुत अच्छा बॉल ये भी डालती है। फातिमा सना है इनके पास, right arm medium fast overseas player. और फिर Shakera Selman right arm medium. तो एक चीज़ आपको दिख रही है कि ट्रिनबैगो की बॉलिंग से अगर आप इनकी बॉलिंग कंपेयर करें तो इनकी बॉलिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। इनके पास सारे जितने बॉलर हैं सारे के सारे क्वालिटी बॉलर्स हैं। इनके पास ऑलराउंडर भी देखोगे तो एक क्लोए ट्रायोन है, एक हेले मैथ्यूज, एक चिनेले हेनरी, तीन क्वालिटी इनके पास ऑलराउंडर्स भी। लेकिन ये मार कहाँ खा रहे हैं, ये मार खा रहे हैं बैटिंग में। बैटिंग इनके पास है नहीं, मान लो अगर हेले मैथ्यूज जल्दी आउट हो जाती है तो इनके पास फिर बैटिंग बचती नहीं, ठीक है। और वहीं अगर आप ट्रिनबैगो के स्क्वाड की बात कर रहे हो तो इनके पास बैटिंग तो बहुत तगड़ी है, लेकिन इनकी बॉलिंग हो सकता है कि मार खा जाए। इनके पास तीन ही बॉलर्स अच्छे हैं, डॉटिन जेनिसन और अनीसा मोहम्मद। और जब आप टी टेन खेल रहे हो तो आपको चाहे बैटिंग कम रखो आप, लेकिन आपके पास पांच प्रॉपर ऐसे बॉलर होने चाहिए जो आपको दो दो ओवर में ना पिटने की गारंटी दें, ठीक है, कम से कम चार तो होनी चाहिए। तो ये चीज़ है। अब इनके अगर प्लेइंग इलेवन की बात करूँ तो रिने से बॉयस और हेली मैथ्यूज आपको ओपन करते हुए देख सकते हैं। हेली मैथ्यूज के रिसेंट रिकॉर्ड्स आपको पता ही है, वेल्श फायर के लिए अच्छा करके आ रही है। लास्ट मैच में बीस रन दो विकेट, उससे पहले उनहत्तर रन, बीस रन, नौ रन, एक विकेट, अठारह रन। रिने से बॉयस डोमेस्टिक में पाँच पैंतीस चौदह सात और बयालीस के रिसेंट स्कोर्स हैं। फिर ब्रिटनी कूपर पाँच बाईस सैंतालीस तीन। क्लोए ट्रायन लास्ट खेला था इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स एक सोलह बयालीस चौदह एक नौ, ये इनके रिसेंट स्कोर है। हर मैच में एटलीस्ट एक विकेट आपको लेकर दे देंगे और दो ओवर्स की गारंटी देती है, ठीक है। फिर आती है स्निग्धा पॉल एक तीन शून्य शून्य इनके रिसेंट विकेट्स। चिनेल हेनरी एक पाँच दो एक एक हर मैच में विकेट है। फातिमा सना देखोगे बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकती है। शकीरा सलमान है इनके पास, अलियाना एलन है चार दो एक विकेट और बैटिंग भी करती हैं। क्वेना जोसफ है इनके पास दो एक तीन है ना, लेफ्ट आर्म मीडियम। फिर शानिका ब्रूस है एक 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 विकेट। अब जो टॉप सिक्स बैटिंग कर सकते हैं पहले उनकी बात करता हूँ, उसके बाद जो दो दो ओवर डाल सकते हैं उनकी बात करता हूँ, ठीक है। तो जो, जो टॉप सिक्स बैटिंग कर सकते हैं आपके Renee Boyce, Hayley Matthews open करेगी कंफर्म है, ब्रिटनी कूपर बैटिंग करेंगी कंफर्म है, ठीक है, क्लोए ट्रायन बैटिंग करेंगी कंफर्म है। चार जो इनकी बैटिंग कर सकते हैं वो कंफर्म है। पांचवा मेरे हिसाब से जो पांचवा प्लेयर होना चाहिए वो अलियाना एलेने होना चाहिए, ठीक है। अलियाना एलेने आपका पांचवा प्लेयर, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के लिए भी चार से पाँच नंबर बैटिंग कर रही है, तो अलियाना एलेने इनके पांचवा प्लेयर। अब जो छठा प्लेयर है वो इनका या चिनेले हेनरी हो जाएगा या फातिमा सना हो जाएगा। मेरे हिसाब से चिनेले हेनरी को ये लोग एज देंगे, वही वेस्ट इंडीज़ वाला कोटा है ना, तो वही चीज़ होनी चाहिए। ये छः पे आपको बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे और जो दो दो ओवर कंफर्म डालेंगे उनकी अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले क्लोए टायरोन आपको पूरे दो ओवर डालते हुए दिखेंगी, फातिमा सना आपको पूरे दो ओवर डालते हुए दिखेंगी, चार, ठीक है। चार के बाद दो ओवर आपको हेले मैथ्यूज डालते हुए दिखेंगे कंफर्म। कितने हो गए, छः ओवर आपके यहाँ पे हो जाते हैं। अब बचे हुए चार ओवर कौन डालेगा, मेरे हिसाब से दो डालेंगी चिनेले हेनरी कंफर्म है, ठीक है। शकीरा सेलमैन दो डाल देंगी तो दो चार छः आठ दस। इनके अलावा अगर सेलमैन पिट जाती हैं, ठीक है, सेलमैन या फिर हेनरी पिट जाते हैं तो आपको स्निग्धा पॉल से एक और अलियाना एलिना से एक ओवर देखने को मिल सकता है। एक से ज़्यादा ओवर मुझे लगता नहीं कि उनको देंगे। फातिमा, हेले मैथ्यूज और क्लोए ट्रायन का कंफर्म है, ये तीनों आपको छः ओवर डाल के देंगे, ठीक है। इनके अलावा जो बैटिंग कर सकते हैं मैं उनको भी काउंट करूँ तो चिनेले हेनरी आठ ओवर कंफर्म है, बाकी एक शकीरा सलमान का मान लो, एक स्निग्धा का मान लो, कोई पिटता है तो अलियाना एलेन एक डाल देगी। तो ये हो सकती है इनकी प्लेइंग इलेवन और इनका बैटिंग और बॉलिंग ऑर्डर, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्लेयर्स इधर से रहने से बॉयज़ मैं पिक करने की सोच रहा हूँ क्योंकि सामने वाली टीम के पास बॉलिंग उतनी शार्प है नहीं, तो हेली मैथ्यूज मेरे लिए कंफर्म है, आ, मैं क्लोए टायरोन मेरे लिए कंफर्म है, ठीक है, दो फातिमा सना मेरे लिए कंफर्म है, तीन चिनेले हेनरी मेरे लिए कंफर्म है, चार उसके बाद Kiana Joseph left arm medium लेने का मन, लेकिन सामने डिएंड्रा डॉटन वगैरह है तो थोड़ा सा डर है कियाना जोसेफ का है ना, तो चार ही प्लेयर्स मैं इधर से अभी के लिए देख रहा हूँ। पांचवा जो मेरा प्लेयर है मोस्ट लाइकली हो जाएगा अगर कियाना जोसेफ का मन हुआ, मुझे फर्स्ट में बॉल डालती है, कंडीशन सपोर्ट करती है, तो मैं उनकी तरफ जाऊँगा, ठीक है। तो ये वो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स थे दोनों टीम की साइड। प्लेइंग इलेवन रोल और रिसेंट रिकॉर्ड्स मैंने आपको बता दिया, मैं टीम बता देता हूँ। इलेवन चैलेंजेस पे एक मिनट की एक्स्ट्रा डेडलाइन मिलेगी भाई, ओपनर्स ओपनर्स क्या आ रहे हैं, सब कुछ यहीं पे आपको पता चलेगा। तो एक मिनट एक्स्ट्रा डेडलाइन का फ़ायदा उठाना, खेलना इलेवन चैलेंजेस ऐप पे। कमेंट सेक्शन डिस्क्रिप्शन में लिंक है, बहुत बड़ा टूर्नामेंट है, ट्राई करो इस टूर्नामेंट को कि आप इस ऐप पे खेलो। उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो कंटिन्यू करो, वरना मैं कोई ज़बरदस्ती तो आपसे करवा नहीं सकता हूँ, है ना। तो ये चीज़ें मैं खेल रहा हूँ, मुझे रिजल्ट्स मिल रहे हैं, इस वजह से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। अगर मुझे रिजल्ट्स नहीं मिलते तो मैं नहीं सजेस्ट करता, ठीक। Wicket keeping section, Natasha McLean, Renece Boyce और कीसिया नाइट, ठीक है। तीन है आपके पास, किशोना है ये, कीसिया है, ठीक है। तो तीन आपके पास ऑप्शंस हैं और तीनों के तीनों प्लेइंग ऑप्शंस हैं आपके पास, ठीक है। इसमें से आपको दो ओपन करते दिख जाएंगे, एक रिनेसे बॉयस और नताशा मैकलीन से अगर ओपन करवाते हो ठीक, नहीं तो उधर से कीसिया नाइट आपको ओपन करते हुए दिख जाएगी, ठीक है। ये तीन ऑप्शन हैं। मैं किसकी तरफ जाऊंगा? ऑब्वियसली मैं अभी तो कीसिया नाइट की तरफ जाऊंगा। एक काम करता हूँ, पहले मैं कोर प्लेयर्स ले लेता हूँ, है ना। अ, सबसे पहले क्लोए टायरोन, हेले मैथ्यूज़ बारबाडोस की तरफ से मैं ले रहा हूँ। यहाँ से ब्रिटनी कूपर जो मुझे इकलौता बैट्समैन चाहिए तीन, और एक जो मुझे बॉलर चाहिए थी फातिमा सना। ये मेरे चार कोर प्लेयर्स हैं। किसकी तरफ से? बारबाडोस की तरफ से, ठीक है। और ट्रिबांगो की तरफ से अगर मैं बात करूँ तो ट्रिबांगो की तरफ से जो मेरे कोर प्लेयर्स हैं उसमें डिएंड्रा डॉटन है। डिएंड्रा डॉटन के बाद आ, सुने लूज़ हैं। सुने लूज़ के बाद बॉलिंग में आप देखोगे तो हेले जेनेसन आपको दिख जाएंगी यहाँ पे, और अनीसा मोहम्मद, ठीक है। ये चार और चार आठ मेरे जो प्लेयर्स हैं ये मेरे कोर प्लेयर्स हैं। मतलब जितनी भी मेरी टीम बनेगी इनके अलावा जो तीन प्लेयर्स बच रहे हैं वो मेरे इनके अराउंड बनेंगे। ये आठ तो मेरे कंफर्म है कि ये आठ मेरी टीम में रहेंगे। अब जो तीन है वो एक तो टॉस पे डिसाइड करते हैं कि कौन पहले बॉल डाल रहा है, बैटिंग कर रहा है, उस पर बहुत बड़ा है। लेकिन अभी अगर मैं एक आपको सिनेरियो बता दूं कि मान लो अभी ट्रिनबैगो जो है पहले बैटिंग कर रहा है, बारबाडोस पहले बॉल डाले, तब मेरा आ, क्या रहेगा जो सिनेरियो है वो ये रहेगा कि इधर से ली एन कर्बी, सू ग्रीम, ठीक है, आ, ये आपके पास ग्रैंड लीग की चॉइसेस हो जाएगी। और स्मॉल लीग की अगर मैं लिटरली बात करूँ तो आपके पास एक ही चॉइस बचती है कि शोना नाइट, ठीक है। तो तीन से नौ प्लेयर्स आपके हो गए। विकेट कीपिंग सेक्शन में आप कीसिया नाइट की तरफ जाओगे आ, तो ये आपके पास हो जाएगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हो, आप या तो एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लो या फिर आप एक्स्ट्रा बैटर ले लो। ब्रिटनी कूपर आपके पास आ गई हैं, ये आपके पास आ गई हैं हेले मैथ्यूज, क्लोए ट्रायोन। लेकिन अभी भी आप देखोगे तो बैटिंग आपको थोड़ी सी इधर से वीक लगेगी, ठीक है। और उतना अच्छा बैट्समैन को ये भी नहीं कि अपन पिक कर सके, जैसे बॉयज़ वगैरह पे अगर आप रिस्क ले सकते हो तो अच्छी बात है, वरना आप एक काम करो, आप बारबाडोस की तरफ से एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लो, क्यूना जोसेफ की जो हम बात कर रहे थे, या फिर एफी फ्लेचर आप ले सकते हो, अच्छी लेग स्पिन ये डाल देती हैं। सामने वाली टीम देखोगे तो डिएंड्रा डॉटिन को अगर मैं हटा दूँ तो सबके सब स्पिन जो है थोड़ी सी हल्की खेलते हैं, तो एफी फ्लेचर के विकेट्स लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है। डिएंड्रा डॉटिन को आउट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? क्लोए टायरोन, फातिमा सना, जो दो इनके एक्सपीरियंस ओवरसीज प्लेयर हैं उनकी। उनके बाद एफी फ्लेचर, अगर डिएंड्रा डॉटिन आउट हो जाती है तो एफी फ्लेचर की दो विकेट की गारंटी या फिर एक विकेट की गारंटी मैं दे सकता हूँ, ठीक है। तो ये सीन है। एफी फ्लेचर अभी के लिए सर्टेनिटी नहीं है कि मेरी टीम में होंगी, बाकी दस प्लेयर्स कंफर्म है। अब ये जो ग्यारहवां प्लेयर है ये टॉस पर डिसाइड होगा, ठीक है। तो फाइनल टीम जब मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा तब आपको पता चल जाएगा कि एफी फ्लेचर की जगह कौन है। अभी तो एफी फ्लेचर ही ले रहा हूँ। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करूँ तो captain Deandra Dottin, vice captaincy Hayley Matthews, आप रिवर्सल भी दे सकते हो।
क्यों रिवर्सल दे सकती हो? क्योंकि आ, इनकी बॉलिंग अगर आप कंपेयर करोगे इनकी बॉलिंग से तो थोड़ी सी मुझे स्ट्रॉन्ग लग रही है अब बारबाडोस की बॉलिंग, ठीक है। एक लेफ्ट आर्म स्पिनर है, एक राइट आर्म मीडियम पेसर है, एक लेग स्पिनर है, एक ऑफ स्पिनर है, तो सारी वैरायटी की बॉलिंग इनके पास है। आ, तो मुझे ऐसा लगता है कि डॉटिन जल्दी आउट होगी और हेले मैथ्यूज ज़्यादा रन बना सकती है क्योंकि सामने बॉलिंग उतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, ठीक है। बाकी आप जैसा चाहो, सेफ तो डॉटिन है वाइस कैप्टनसी, और वाइस कैप्टनसी के लिए जो है वो हेले मैथ्यूज है, सेफ कैप्टन डॉटिन है। तो ये है मेरी अभी के लिए pre toss small league team. बाकी जो भी फाइनल टीम होगी आपको टेलीग्राम पे ज़रूर अपडेट करूँगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ फाइनल teams लेके सीधा टेलीग्राम चैनल पे। तब तक के लिए bye bye, take care, have a good day.